जोती शर्मा पतनी धीरज शर्मा अपनी सांस के साथ बजार से खरीदारी कर गोबिंदगर स्थेट अपने घर रिक्षे पर सवार होकर जा रही थी कि अच्छानक से पीछे से आए दो बाइक सवार यूवकों ने जोती से उसका पर्स छीनने की कोशिश की जोती के शोर मचाने पर आसपास के लोगों ने आगे आकर बाइक सवार यूवकों में से एक को पकड़ लिया जबकि दूसरा यूवक बाइक छोड मौके से फरार हो गया जोती ने बताया कि उसके पर्स में दस हजार उपए वह जुरूरी कागजात थे घटना की सूचना मिलते ही थाना नंबर 3 की पुलिस मौके पर पहुच गई और आरोपी को कबजे में लेकर पत्रकारों की किसी भी सवाल का जवाब ना देते हुए घटना स्थल से निकल गई एक जवाब ना देबे से गई ता इधा सी पर्स विच रख आया वो एकदा विच जवाब के किची अना ने पर्स में चट्धिया नी किसी इदे काफी दूर तक ना लगे फेर ना उना जोचा कि पर्स चट्धिया नी फे दोड़ गे फेर एत्रो एट आपजी आई इम अग मेरे मेरे मादर से मेरा बच्चा सीदा रहे है यह मोटर साइकल थी दो जड़े